नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपका स्वागत करता हूं pro guide CS channel में। तो आप देख रहे हैं microsoft office Word 2007। तो जो हमारा पिछला वीडियो लेक्चर था उसके अंदर हम लोगों ने एक फाइल बनाई थी, उसके अंदर हम लोगों ने ये एक फाइल थी जिसके अंदर हम लोगों ने कुछ काम करा था, कुछ हमने बनाया था। इसके अंदर ये कुछ पैराग्राफ यूज करा था हमने, पैराग्राफ के अंदर जो डिजाइन फॉर्मेटिंग वाला ऑप्शन है ये सब हमने किया था। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें क्वेश्चन कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमने क्लिपबोर्ड यूज करा था, फॉन्ट यूज करा था और हमने कुछ डिजाइनिंग करा था। आज देखने वाले थे हम लोग पैराग्राफ और स्टाइलिंग वाले जो ऑप्शन है इनका यूज करना। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, मैंने बताया था कि आपको कुछ भी डिजाइनिंग अप्लाई करना है तो पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैंने क्या करा, यहाँ से दो लाइनें हमने सेलेक्ट कर लिया, ये दो पैराग्राफ हमने सेलेक्ट कर लिया। अब इसके अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं कि ये पैराग्राफ के अंदर जो पहला ऑप्शन है इसको बोलते हैं Boolets. तो Boolets का यूज करने वाले हैं। तो ये ऐसा दिखता है, आपको देखें यहाँ पे, देखिए मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ तो आपको समझ में आ रहा होगा कि कितना कुछ अलग अलग हो रहा है, है ना। तो ये ऐसा आपको समझ में आया होगा। यहाँ पे एक कट का निशान लगा है तो इसको हम हटा देते हैं। यहाँ पे ये हट गया। अब हम लोग इसके अंदर अप्लाई करते हैं। सेलेक्ट करा हमने। अब इसके अंदर हम लोग बुलेट्स पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट अप्लाई हो जाएगा। आपको क्या करना है, उसके बगल में एक छोटी सी तीर बनी है उस पर क्लिक करना है। ये मैंने क्लिक करा और इसके अंदर देखिए यहाँ पे आप जिस टाइप में चाहिए, अब मैं यहाँ पे इस तरीके से चाहता हूँ तो इस तरीके से आ जाएगा, इस तरीके से चाहता हूँ ये वाला आ गया। ठीक, तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। अभी अगर हम इसको क्लियर फॉर्मेटिंग कर दे तो ये देखिए पूरा हट चुका है। अब यहाँ पे हम लोग अप्लाई करते हैं, देखिए तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप Boolets यूज कर सकते हैं। Boolets और भी बहुत तरीके से होते हैं, आप जैसा चाहें वो यूज कर सकते हैं। फिर से हमने वही लगा दिया, वापस लगाते हैं थोड़ा सा अलग, ये लगाते हैं इस बार। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, Boolets का यूज कर सकते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे आता है नंबरिंग का। तो आप देखे होंगे जैसे यहाँ पे हम लोग कुछ डेफिनेशन लिखते हैं तो पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट डालते हैं। तो पॉइंट डालने के लिए आप अगर एक एक पॉइंट भी डालेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। तो आप क्या करें, पहला जो आपकी लाइन है पूरा लिख देंगे, फिर छोड़ देंगे जगह, फिर दूसरी लाइन लिखेंगे, दूसरी लाइन का पूरा जगह छोड़ देंगे, ऐसे कर करके आप करेंगे। तो ये क्या करेंगे, आप फिर उसको सेलेक्ट करेंगे और फिर इसके अंदर आप नंबरिंग चेक करेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने यहाँ पे अगर डायरेक्ट कर दूंगा तो यहाँ पे नंबर आ जाएगा। देखिए हमें क्या करना है, पहले सेलेक्ट करके और उसको ये ले जाएंगे। यहाँ पे ये इस तरीके से आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे जो फॉन्ट की डिजाइन है फॉर्मेटिंग करा था उसकी वजह से हो रहा है। अगर हम लोग इसको नॉर्मल कर देंगे, यहाँ पे क्लियर कर देते हैं पहले। अब देखिए यहाँ पे हम लोग अप्लाई करते हैं, तो ये मैंने करा। अब देखिए यहाँ पे आप जिस तरीके से लेना चाहें वो वाला आप ले सकते हैं। कभी कभी होता है कि आपको यहाँ पे कहने का मतलब है कि फाइव नंबर्स चाहिए और सिक्स नंबर चाहिए। अभी यहाँ पे एग्जांपल हम लोगों ने ए और बी लिया है, हम चाहते हैं जो नंबरिंग है वो कहाँ से चालू होनी चाहिए, ई एफ जी एच ऐसा करके। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे नंबर वैल्यू पे क्लिक करेंगे, सेट नंबर वैल्यू यहाँ पे जाएंगे। अब हम चाहते हैं कि ये जो है तो हमें चाहिए ई नंबर से, तो हम लिखेंगे ई और ओके कर देंगे। देखिए तो अब नंबर कहाँ से आ रहा है, ई एफ आ रहा है। ऐसे अगर आपके पास वन टू थ्री लिखा हुआ है, देखिए ये वन टू है। अब आप चाहते हैं कि नंबरिंग जो है वो फाइव सिक्स से चालू होनी चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट कर लेंगे पहले, फिर यहाँ पे जाएंगे और नीचे यहाँ पे आ रहा है सेट नंबर वैल्यू, यहाँ पे हमने क्लिक करा। अब हम चाहते हैं कि यहाँ पे फाइव नंबर चालू होना चाहिए, ये हमने ओके कर दिया। तो अब क्या आ रहा है, फाइव और सिक्स आ रहा है। तो इस तरीके से आप नंबरिंग कर सकते हैं। आ, फिर आता है अगला ऑप्शन, देखिए यहाँ पे मैं इसको डिलीट करता हूँ ताकि आपको और अच्छे समझ में। यहाँ पे गया मैं, टैब करा, फिर यहाँ पे इंटर और यहाँ पे भी इंटर। ठीक, तो देखिए यहाँ पे फाइव हो रहा है। फाइव ने हमने कोई कोई क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन कैसे होता है, जैसे क्वेश्चन पेपर जब बनाते हैं हम तो क्या होता है, क्वेश्चन पेपर बनाते हैं तो ये पहला पांचवा नंबर ये क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव टाइप में, और पांचवें नंबर क्वेश्चन का ये पहला ऑप्शन ए है, option B, option C, option D और ई है। ठीक, तो ये हम लोग क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। एक बार हम इसको हटा देते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमें लिखना है, पहले ध्यान रखना है कैसे लिखना है। ये मैंने यहाँ पे इसको नॉर्मल कर देता हूँ पहले, ये नॉर्मल हो गया। अब आपको क्या करना है, पहले पूरा लाइन लिखना है। जो क्वेश्चन पेपर बनाते हैं हम लोग देखे होंगे आप, जो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन आते हैं तो उसमें ऐसे ही होता है कि पांचवा नंबर क्वेश्चन है, पांचवें नंबर का ए बी सी डी, पहला नंबर क्वेश्चन, पहले नंबर क्वेश्चन का ए बी सी डी, ये क्या है, ये एक ऑप्शन है, इनमें से आपको कोई एक चूज द करेक्ट वाला ऑप्शन काम करना है। तो आपको क्या करना है, पहले लिख देना है, और जो आपके ऑप्शन है उनको क्या करना है, लिखने के बाद टैब होता है आपका, कैप लॉक हो गई, आपका जो लेफ्ट हैंड है उसकी साइड में देखिए यहाँ पे कंट्रोल होगा, शिफ्ट होगा, कैप लॉक होगा और उसके ऊपर होगा टैब। तो आपको क्या करना है, टैब वाली बटन क्लिक कर देना है। एक बार मैंने क्लिक करा, देखिए आगे हो गया। फिर मैं यहाँ पे इनके सामने आया, फिर यहाँ पे मैंने टैब कर दिया, फिर यहाँ पे आया, फिर टैब दबाया मैंने, यहाँ पे आया और यहाँ पे टैब कर दिया। ठीक, तो टैब हो गया है। अब हम लोग चाहते हैं इसके अंदर हम लोग नंबरिंग करें कि ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए के अंदर ए बी सी डी है, तो हम लोग इसको सेलेक्ट करेंगे। फिर इसके अंदर आएगा, देखिए हम लोगों ने यहाँ से अगर करा तो नॉर्मल आएगा, यहाँ से हम लोगों को ये वाला यूज करना है, इसको हमने क्लिक करा। अब इसके अंदर हम लोग यूज करने वाले, देखिए इस तरीके से, इस तरीके से और इस तरीके से। तो हम लोग क्या करना चाहते हैं, इस तरीके से, ये देखिए तो क्या हो गया, ये पहला नंबर क्वेश्चन है, उसका ऑप्शन वन टू थ्री फोर ये ऑप्शन है, इनमें से आपको चूज द करेक्ट आंसर काम करना है। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही बहुत सारे यहाँ पे दिए हुए हैं, आप जो चाहें वो वाला यूज कर सकते हैं। ये आर्टिकल हमने यूज करा इस वजह से हो रहा है। तो ये जब आप क्वेश्चन पेपर बनाते हैं तो ये यूज होता है। ये आप बुक में देखे होंगे, पहला नंबर है, फिर पहले का ये पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये ऐसा बुक में होता है। तो ये आपको प्रैक्टिस करना है, थोड़ा देखना है, आप जो बुक होती है उनमें सबसे जगह यही यूज होता है। तो ये हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं, इसको हटा देंगे यहाँ से ऐसा, तो ये नॉर्मल हो जाएगा। अब हम चाहते हैं यहाँ पे टू लिखेंगे और स्पेस दबाएंगे तो ये ऑटोमेटिक ले लेगा। अभी नहीं ले रहा है, पता नहीं क्यों।
ठीक है, तो आप इसको बनाएंगे और प्रैक्टिस करेंगे, नहीं बने तो आप हमें बताइएगा। फिर अगला ऑप्शन आता है यहाँ पे ये डिक्रीज इंडेंटेशन और फिर इंक्रीज इंडेंटेशन। तो इससे क्या होगा, देखिए यहाँ पे हम लोग जगह देना चाहते हैं, जैसे इसको हम लोग पहले नॉर्मल कर देते हैं। ये मैंने क्लियर फॉर्मेटिंग करा, फॉर्मेट क्लियर हो गया। अब हम लोग चाहते हैं कि यहाँ से क्या होना चाहिए कि यहाँ से पेज चालू होना चाहिए। बुक में देखे होंगे आप, इधर का पूरा खाली रहता है, यहाँ से लिखने का रहता है, यहाँ पे सामने खाली रहता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ये वाला ऑप्शन यूज करना है, ये ये इंक्रीज वाला। ये देखिए इंक्रीज करेंगे तो यहाँ पे ये आगे जा रहा है। ऐसे यहाँ पे जाएंगे और इसको भी इंक्रीज करेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या बेनिफिट हो रहा है, टैब या स्पेस करेंगे तो आप क्या होगा, एक एक लाइन जाएगी। ठीक, जैसे यहाँ पे अगर हम इसको वापस क्लियर कर देते हैं। अब देखिए अगर मैं यहाँ पे क्या करूँगा, टैब करूँगा, यहाँ पे टैब करूँगा या स्पेस दूंगा। देखिए स्पेस करने से क्या होगा, एक लाइन जा रही, टैब भी करूँगा तो भी एक ही लाइन जा रही, बाकी दूसरी तीसरी लाइन सारी बची हुई है। पर अगर हम लोग क्या करते हैं, नॉर्मल जो हम लोग ये वाला ऑप्शन दिया हुआ है इंक्रीज इंडेंटेशन वाला ऑप्शन, इसका अगर हम लोग यूज करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे ये मैंने क्लिक करा जैसे, तो ये पूरा पैराग्राफ एक साथ आगे जाएगा। तो आपको ये जो एक एक करके पूरी लाइन करना है उसकी जरूरत नहीं है, आपको क्या करना है, बस ऐसे इंक्रीज इंडेंटेशन पे क्लिक करेंगे तो ये आगे चला जाएगा। तो ये यहाँ का जो जगह है आपका बचा रहेगा। तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। अगर आपको इसको वापस ले जाना है तो आप यहाँ पे ऐसे ये वाला यूज करेंगे, डिक्रीज इंक्रीज डिक्रीज इंक्रीज। तो ये आपको यूज करना है। ये मैंने यहाँ पे किया और यहाँ पे इसको वापस नॉर्मल कर देता हूँ। ठीक, समझ में आया होगा। फिर आता है यहाँ पे सॉर्टिंग। तो सॉर्ट करने के लिए क्या होता है, आपको कुछ लिखना है। एग्जाम्पल के लिए हम लिख रहे हैं, कुछ का नाम लिखे हैं, जैसे कि हम लोग नाम लिख देते हैं, कुछ नाम लिख लेते हैं, शिवम हो गया, फिर हो गया अजय, फिर हो गया विनोद, फिर हो गया पूजा। ठीक, तो हमारे पास कई सारे नाम लिखे हुए हैं। अब हम इसको चाहते हैं कि जो ए वाला है पहले आना चाहिए, बी वाला बाद में आना चाहिए। ऐसे कॉलेज में स्कूल में होता है कि नाम लिखे हैं बहुत सारे, अब उसको आप सॉर्टिंग करना चाहते हैं कि ए वाला पहले आना चाहिए, बी वाला बाद में आना चाहिए। तो हम लोग इसको सेलेक्ट कर लेंगे, फिर यहाँ पे ये सॉर्ट लगाएंगे और ओके कर देंगे। देखिए ए पहले आता है, फिर पी आता है, फिर एस आता है, फिर भी लास्ट में आता है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। मैंने वापस क्लिक करा। अब यहाँ पे अगर मुझे उल्टा चाहिए कि भी वाला जो है सबसे लास्ट वाला वो सबसे पहले आना चाहिए और ए वाले सबसे लास्ट में आना चाहिए, तो हम लोग ये असेंडिंग लिखा है, इसको हम लोग डिसेंडिंग करेंगे। मैंने क्लिक करा और ओके कर दिया। देखिए तो अब जब विनोद लिखा था वो सबसे ऊपर चला गया, शिवम बाद में आ गया, और फिर पूजा और फिर अजय, जो ए वाले हैं सबसे लास्ट में आ रहे हैं और वो फिर बाद में आ रहा है। ऐसे आप नंबरिंग भी आपने कुछ करा है, वन, फिर आपने नाइन लिखा, फिर आपने सेवन लिखा, फिर आपने लिखा सिक्स, फिर आपने लिखा फोर, फिर आपने लिखा थ्री, फिर आपने लिखा टू, अपन फाइव लिखते हैं और फिर टू लिख देते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने कुछ नंबर जो लिखे हैं ये कैसे हैं, उल्टा लिखा हुआ है, आप कहीं से भी कुछ भी लिखा हुआ है। हम लोग उसको चाहते हैं कि one two three four five six seven eight nine इस तरीके से ये नंबरिंग होनी चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इसको सेलेक्ट कर लेंगे, फिर शॉर्ट में जाएंगे। अब इसके अंदर हम लोग असेंडिंग कर देंगे। असेंडिंग से क्या होगा, पहला जो ए वन वाला है वो पहले आएगा, फिर टू आएगा, फिर थ्री आएगा, ऐसा ओके कर देंगे। देखिए तो अब क्या हो गया, ये उल्टा नंबर था, इधर उधर था, सब क्या हो गया, लाइन से आ गया है one two three four five six seven ऐसा करके। अगर आप चाहते हैं तो नाइन सबसे ऊपर आना चाहिए और वन सबसे आखिरी में, तो यहाँ पे हमने क्लिक करा, डिसेंडिंग में करके ओके कर दिया। तो ये लास्ट वाला सबसे पहले आ गया और शुरू वाला सबसे लास्ट में आ गया। तो इस तरीके से आप सॉर्टिंग यूज़ कर सकते हैं। फिर आता है ये ऑप्शन, ये हम इतना यूज़ नहीं करते हैं, पता नहीं क्यों यूज़ करा जाता है, आ, देखना पड़ेगा। पर ये एक जगह से यहाँ से आप इसको यूज़ करेंगे तो इससे ये होने वाला है, जो आप देखेंगे यहाँ पे ये। अब ये पता नहीं क्यों यूज़ किया जाता है, कुछ खास फर्क नहीं पड़ा, पर यूज होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि हर टेक्स्ट के बीच में अगर कुछ ऐसा आपको डॉटेड चाहिए, कुछ वो चाहिए, तो आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। अभी इसको हम हटा देते हैं। फिर आगे आता है यहाँ पे पैराग्राफ, ये मेन सबसे ज़्यादा यूज होने वाला है। तो पैराग्राफ जैसे यहाँ पे ये एक पैराग्राफ लिखा हुआ है, इसको हम लोग बड़ा कर लेते हैं, ठीक। अब ये पैराग्राफ जो है तो यहाँ से चालू हो रहा है, देखिए यहाँ से पूरा लाइन भरेगी, फिर ये लाइन भरेगी, फिर ये लाइन भरेगी। अभी हमें क्या चाहिए कि सेंटर में होना चाहिए पूरा, तो हम लोग यहाँ पे ये सेंटर पे जाएंगे। देखिए ये लाइन भर गई, दूसरी लाइन भर गई और तीसरी नहीं भर रही तो तीसरी लाइन यहाँ पे छूट गया, यहाँ छूट गया, ये बीच में आ गया। ये देखिए यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है, इसको हम लोग चाहते हैं सेंटर में आना चाहिए, तो ये हमने क्लिक कर दिया, ठीक। ये पैराग्राफ यहाँ छोटी लाइन है इस वजह से ये बीच में आ गया, ये फुल लाइन है तो इसकी वजह से ये यहाँ तक आ रहा है और ये हो गया, ये विनोद शिवम ये सेंटर पे आ गए। तो आपको कोई भी टेक्स्ट अगर सेंटर में लिखना है तो आप ये वाला यूज करेंगे। ये अलाइनमेंट बोला जाता है इसको, सेंटर लेफ्ट और राइट अलाइनमेंट ये। फिर आता है यहाँ पे राइट अलाइनमेंट। तो राइट अलाइनमेंट क्या होगा, राइट साइड चालू होगी। जैसे यहाँ पे लेफ्ट साइड से लाइन चालू हो रही थी, ये सब बिल्कुल सट के, इसको हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं वापस, ये तो पूरा इधर सट के हो रहा है। अब हम अगर राइट वाला यूज करेंगे तो राइट साइड से, यहाँ से इस साइड से, तो ये आपको यहाँ से ऐसे सेंटर लेफ्ट राइट और ये अब होता है फिर जस्टिफाई। जस्टिफाई आता है, क्या होता है कि यहाँ पे हल्का सा एक शब्द के लिए जगह बची है, ये इसके लिए इसके नीचे नहीं आ रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, जस्टिफाई कर देंगे। देखिए जो बिल्कुल इधर भी पूरा हो रहा है, इधर भी पूरा हो रहा है। अभी क्या हो रहा था, केवल इधर पूरा हो रहा था, देखिए यहाँ पे जगह बच रही थी। अब हम लोग अगर जस्टिफाई कर देंगे तो क्या होगा, ये पूरा हो जाएगा। इसके शॉर्टकट होते हैं, कंट्रोल एल से आप लेफ्ट में क्लिक करेंगे, कंट्रोल ई से सेंटर में जाएंगे, कंट्रोल are से आप राइट साइड में जाएंगे और ये जो कंट्रोल जे है इसे आप जस्टिफाई मतलब बराबर कर देंगे। शॉर्टकट के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, तो आप वहाँ पे लिंक में क्लिक करके देख सकते हैं।
ठीक, तो आपको शॉर्टकट की की भी प्रैक्टिस करना है। कंट्रोल ई से सेंटर में आएगा, कंट्रोल are से राइट में जाएगा, कंट्रोल एल से लेफ्ट में आएगा, कंट्रोल जे से जस्टिफाई हो जाएगा। ठीक, फिर आता है यहाँ पे ये स्पेसिंग आती है। यहाँ पे देखिए दो लाइनें हैं, इनके बीच हम लोग कुछ जगह चाहते हैं, तो जगह हम लोग यहाँ से इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे कम हो गया, फाइव हो गया, देखिए यहाँ पे और ज़्यादा और ज़्यादा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, लाइन के बीच में स्पेसिंग दे सकते हैं जगह। और यहाँ पे आता है रिमूव, ये जो कहने का मतलब रिमूव स्पेस बिफोर पैराग्राफ, तो जो पैराग्राफ के पहले वो पूरा हट जाएगा। फिर रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ, तो वो आफ्टर बाद में पैराग्राफ के बाद जो है वो भी हट जाएगा। यहाँ पे भी अप्लाई करके देख सकते हैं आप। यहाँ पे मैं गया, एक सेकंड, यहाँ पे ऐड करने की रिमूव और फिर ये भी रिमूव, देखिए तो ये ऐसा फर्क पड़ता है। आपको थोड़ा लाइन के बीच में अगर जगह चाहिए तो इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर आता है यहाँ पे ये बाल्टी वाला जो ऑप्शन है। यहाँ पे बाल्टी में क्या होता है कि आप कलर की जो बैकग्राउंड है या शेडिंग बोलते हैं इसको, यहाँ पे अगर जैसे इसके पीछे आप कलर डालना चाहते हो तो कैसे करेंगे, यहाँ पे इसका मैंने सेलेक्ट करा और ये यहाँ पे ये मैंने कलर डाल दिया। आ, आप सोच रहे होंगे कि ये हाईलाइट जैसे जैसे हम लोग हाईलाइट करते थे उसी के जैसा ही है, पर हाईलाइट अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है। देखिए यहाँ पे ये मैंने यहाँ पे क्या करा है, ये कलर सेटिंग वाला ऑप्शन यूज करा है। तो इससे क्या हो रहा है कि पूरी जो लाइन है यहाँ पे हमने लिखा नहीं फिर भी ये हो रहा है। पर अगर हम लोग हाईलाइटर यूज़ करेंगे तो देखिए यहाँ पे हम लोग हाईलाइटर यूज़ करके देखते हैं, ये मैंने क्लिक कर देखिए केवल जितना सेलेक्ट था उसी बस में अप्लाई हो रहा है ये। पर अगर हम लोग हाईलाइटर यूज़ करते हैं तब देखिए, अरे सॉरी जो शेडर वाला ऑप्शन है वो यूज़ करते हैं तब देखिए यहाँ पे ये देखिए पूरा उसका जो यहाँ से लाइन यूज नहीं हो रही फिर भी हो रहा है। यहाँ पे हम लोगों ने इसको सेलेक्ट करा, ये यूज़ करा, देखिए यहाँ पे पूरा कलर चेंज हो रहा है। पर अगर हम लोग क्या यूज़ करेंगे, हाईलाइटर यूज़ करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे ये केवल ये यूज हो गया। पर अगर हम लोग ये यूज करेंगे तो ये पूरी लाइन हो गई। तो समझ में आया होगा कि ये कैसे यूज होता है। फिर आगे आता है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे इसको हम लोग पहले इसको आ, इस पे यूज करते हैं सीओम के अंदर। तो इसको हम लोग पहले लेफ्ट में लाते हैं, नहीं कंट्रोल ई दबा के सेंटर में, तो ये सेंटर में आ गया। अब इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, पहले ये सेटिंग यूज करते हैं। इसका हमने क्लिक करा, इसके अंदर हम लोग ये कलर कर देते हैं। ठीक, फिर आता है यहाँ पे अगला ऑप्शन होता है, इसको बॉर्डर बोलते हैं। ठीक, तो बॉर्डर कैसे यूज करना है आपको, यहाँ पे क्लिक करना है। बॉर्डर के अंदर नीचे देखिए बॉटम बॉर्डर, तो क्या होगा, देखिए नीचे एक लाइन आ गई। इस पे यूज करते हैं पूजा के ऊपर, देखिए यहाँ पे मैंने इस पे करा और बॉटम बॉर्डर, ये देखिए तो पूजा जो नाम लिखा है इसके अंदर एक लाइन आ चुकी है। फिर आगे आता है यहाँ पे अगला, यहाँ पे टॉप बॉर्डर, टॉप बॉर्डर, तो हमने क्लिक करा तो पूजा के ऊपर एक लाइन लग गई। कंट्रोल ही कर लेते हैं।
तो ये पूजा जो लिखा है इसके ऊपर एक लाइन आ गई है। अब इसके अंदर हम लोग चाहते हैं कि इसका जो इधर साइड खाली है, इधर भी खाली था, हम उधर भी चाहते हैं, तो लेफ्ट में क्लिक करा, लेफ्ट में आ गया, राइट में क्लिक करेंगे तो ये राइट साइड में आ जाएगा। तो ये क्या हो गया, ये एक बॉर्डर लग गया है पूजा नाम के सामने, ठीक। इसको हम लोग बोल्ड कर लेते हैं। शिफ्ट एफ थ्री से क्या होगा, ये हमने जो यहाँ पे यूज कर रहे थे इसको बोलते हैं जो सेंटेंस केस। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, शिफ्ट एफ थ्री से ये काम करता है। तो ये भी शॉर्टकट दी हुई है, तो आप यूज करके देखिएगा। फिर हम लोग क्या करते हैं, इस पर कलर डालते हैं। देखिए मैंने सेटिंग कर दी है तो ये काफ़ी ठीक दिखने लग गया। सेटिंग हटा देंगे तो ये नो कलर में क्लिक कर देंगे तो हट जाएगा। यहाँ पे भी हमने अप्लाई करा है, यहाँ पे गए नो कलर में क्लिक कर देंगे तो ये हट गया। आप चाहें तो जैसे मैंने एक एक करके अप्लाई करा है, आप चाहें तो एक साथ अप्लाई कर सकते हैं ऑल बॉर्डर में क्लिक करके, तो ये पूरा बॉर्डर सेलेक्ट हो जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पे सेलेक्ट करा ऑल बॉर्डर, यहाँ पे सेलेक्ट करा ऑल बॉर्डर, तो ये चारों तरफ से एक बार में ही लग गया, हमें एक एक करके लगाने की जरूरत नहीं है। तो ये आप बॉर्डर वाला ऑप्शन यूज कर लेंगे एक एक करके। हाँ, ये ड्रॉ टेबल और ये सब हम लोग जो हमारा इंसर्ट है उसके अंदर हम लोग देख लेंगे, आसानी समझ में आ जाएगा। तो अभी देख लेते हैं टाइम कितना हुआ। तो अभी के लिए बस इतना ही। अभी हम लोगों ने पैराग्राफ देखा है, पैराग्राफ के अंदर हम लोगों ने ये देखा कि जो बुलेट कैसे यूज करना है, नंबरिंग कैसे करना है, और नंबर के अंदर जो नंबर होते हैं उनको कैसे करना है, और ये जो हमारा स्पेसिंग होती है इसको इंडेंटेशन बोलते हैं, इंडेंटेशन कैसे लगाना है, sorting, left right centre, justify, ये सब हम लोगों ने देख लिया, कलर देख लिया और बॉर्डर देख लिया। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें जो हमारा WhatsApp, Telegram, बाकी सारे नंबर है, आप वहाँ से भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, या फिर कमेंट सेक्शन में भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हम आपके सवाल का जवाब जरूर देंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक Share Subscribe जरूर करें। धन्यवाद।